हेलो दोस्तों, नोटिफाई Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, अगले तीन दिन के अंदर बहुत सारे छात्रों की छात्रवृत्ति जो है उनके बैंक अकाउंट में आने वाली है। किनकी छात्रवृत्ति उनके बैंक अकाउंट में आएगी इसके बारे में आपको जानकारी वीडियो में मिलने वाला है। इसके अलावा अगर आप लोग का फॉर्म वेरीफाई हो तो आप लोग ये मत सोचिए कि हमारा फॉर्म वेरीफाइड है तो हमारी स्कॉलरशिप आएगी, ऐसा नहीं है। यहाँ पे बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिनका फॉर्म वेरीफाइड होते हुए भी उनकी स्कॉलरशिप नहीं आने वाली है। किनकी स्कॉलरशिप फॉर्म वेरीफाई होते हुए भी नहीं आएगी इसके बारे में भी आपको जानकारी वीडियो में प्रोवाइड की जाएगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग को पता है कि 28 मार्च को भी यहाँ पे बहुत सारे छात्रों की छात्रवृत्ति उनके बैंक अकाउंट में आई है। मैंने इसके पहले एक वीडियो अपलोड करके आप लोग को जो है इन्फॉर्मेशन दे दिया था, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो 28 मार्च, ठीक है ना, जो 28 मार्च को छात्रवृत्ति आई थी, ये कंप्लीट छात्रवृत्ति जो है जनरल वाले छात्रों के लिए थी और जनरल वाले छात्र जितने भी थे उन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति 28 मार्च के डेट में उनके अकाउंट में क्रेडिट हो गई, ठीक है ना। अगर फ्रेंड यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे 25 मार्च के डेट में भी यहाँ पे छात्रों की छात्रवृत्ति भेजी गई थी। जो 25 मार्च को छात्रों की छात्रवृत्ति भेजी गई थी उसमें जो है ओबीसी कास्ट के भी छात्र थे, ठीक है ना, उसमें जो है यहाँ पे माइनॉरिटी कास्ट के भी छात्र थे और उसमें जो है यहाँ पे जनरल कास्ट के भी छात्र थे। 25 मार्च के डेट में यहाँ पे तीन कास्ट वाले छात्रों की छात्रवृत्ति उनके अकाउंट में जो है यहाँ पे क्रेडिट की गई थी, ठीक है ना। अगर यहाँ पे हम छब्बीस मार्च के डेट में बात करें तो छब्बीस तारीख के डेट में यहाँ पे ओनली जो है एससी और एसटी वाले छात्रों की छात्रवृत्ति उनके अकाउंट में ट्रांसफर की गई थी, वो भी उनका जो है जो सेकंड इंस्टॉलमेंट था, सेकंड इंस्टॉलमेंट उनके अकाउंट में आया था, ठीक है ना। अगर यहाँ पे हम 27 मार्च की बात करें तो 27 मार्च में भी छात्रों की जो छात्रवृत्ति है उनके अकाउंट में आई थी, बट जो 26 तारीख को पैसा भेजा गया था, बहुत सारे छात्रों का पैसा जो है होल्ड या फिर अंडर प्रोसेसिंग हो गया था, तो उन्हीं छात्रों का पैसा जो है छह मतलब सत्ताईस मार्च को उनके अकाउंट में ट्रांसफर हुआ है, वो भी सत्ताईस मार्च की डेट में जो एससी और एसटी वाले छात्र थे उनका जो सेकंड इंस्टॉलमेंट है वो यहाँ पे उनके अकाउंट में क्रेडिट हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि 25 तारीख को भी, 26 तारीख को भी, 27 तारीख को भी। अगर हमें यहाँ पे 28 मार्च की बात करूं तो 28 मार्च को भी यहाँ पे छात्रों का पैसा जो है उनके बैंक अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। 28 मार्च की डेट में यहाँ पे जितने भी जनरल वाले कैंडिडेट थे उन सभी छात्रों का पैसा जो है उनके अकाउंट में ट्रांसफर किया गया, ठीक है ना। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस लगातार चार दिन यहाँ पे छात्रों का जो पैसा है उनके अकाउंट में क्रेडिट हुआ है, ठीक है ना। अब यहाँ पे आपके पास जो है तीन दिन बचे हुए हैं, यहाँ पे उनतीस तारीख है, तीस तारीख है और यहाँ पे इकतीस तारीख है, ठीक है ना। अब बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कंफ्यूज होंगे कि यहाँ पे मतलब इकतीस तारीख को यहाँ पे संडे पड़ रहा है, क्या संडे को भी स्कॉलरशिप आएगा या फिर नहीं आएगा। देखिए आपको हम बता दें, यहाँ पे पच्चीस तारीख को होली का दिन था, छब्बीस तारीख को भी यहाँ पे कहीं कहीं होली यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया है। यहाँ पे छुट्टी होते हुए भी छात्रों का जो पैसा है उनके अकाउंट में आया था, ठीक है ना। अगर होली के दिन आप लोग का पैसा आ सकता है तो मतलब संडे उसकी तुलना में बहुत ही छोटी बात है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपके पास जो है तीन दिन बचे हुए हैं, उनतीस तारीख, तीस तारीख, इकतीस तारीख, ठीक। अब फ्रेंड यहाँ पे तीन दिन के अंदर किनका पैसा आने वाला है, ये तीन दिन के अंदर आप जो है ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, चाहे आप लोग माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, चाहे आप लोग जनरल कास्ट से बिलोंग करते होंगे, चाहे आप लोग एससी या फिर एसटी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, अगर आप लोग के फॉर्म को वेरीफाइड कर दिया गया है, अगर आप लोग एलिजिबल कैंडिडेट हैं तो आप सभी छात्रों की छात्रवृत्ति जो है उनतीस, तीस, इकतीस यानी इकतीस मार्च तक या तो उससे पहले पहले आप लोग के अकाउंट में आ जाएगी। आप लोग को बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। कितने भी कैंडिडेट हैं जिनका फॉर्म वेरीफाइड है, आप लोग जो है इकतीस मार्च तक वेट कीजिए। इकतीस मार्च तक आप लोग का पैसा आप लोग के अकाउंट में होगा। आज भी यहाँ पे हो सकता है कि जो स्कॉलरशिप का डिस्ट्रीब्यूशन है आप लोग के अकाउंट में की जाए, ठीक है ना। तो जो भी यहाँ पे प्रोसेस होता है, जो भी यहाँ पे प्रक्रिया होती है, अगर आज यहाँ पे स्कॉलरशिप डिस्ट्रीब्यूट होता है तो चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले इंफॉर्मेशन दे दी जाएगी, ठीक है ना। बट आप लोग आप अपनी उम्मीद मत हारिए, ठीक है ना। आप लोग ये मत सोचिए कि यहाँ पे जनरल वाले छात्रों का पैसा आ गया, मैं भी जनरल कास्ट से बिलोंग करता हूँ, मेरा पैसा तो अभी तक नहीं आया, ठीक है ना। यहाँ पे बहुत सारे ओबीसी वाले छात्रों का पैसा आ गया, बट बहुत सारे ओबीसी वाले कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका पैसा अभी तक नहीं आया, ठीक है ना। तो कोई भी कैंडिडेट अभी होपलेस ना हो, आप लोग जो है थोड़ा सा वेट कीजिए। आप लोग के पास इकतीस मार्च तक डेट है, इकतीस मार्च तक या तो उससे पहले पहले जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट होंगे जिनके फॉर्म को वेरीफाइड कर दिया गया होगा, उन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति उनके अकाउंट में आने वाली है, ठीक है। अब फ्रेंड बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके करंट स्टेटस में verify recommended by district scholarship committee वाला रीजन शो कर रहा है। अब ये छात्र जो है यहाँ पे एकदम श्योर है कि अगर इनके फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड कर दिया गया है, इनकी छात्रवृत्ति हंड्रेड परसेंट आएगी, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ पे बातें करने वाला हूँ, अगर आप लोग जो है यहाँ पे ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते हैं, या तो आप लोग यहाँ पे जनरल कास्ट से बिलोंग करते हैं, और या तो आप लोग जो है यहाँ पे माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते हैं, मैं आपको लगातार और बार बार एक ही बात यहाँ पे आप लोगों को बताता चला रहा हूं कि इनकी जो स्कॉलरशिप होती है इनके गत वर्ष के परसेंटेज के बेस पे होती है। आप लोग के लिए एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाती है, मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग आप लोग की छात्रवृत्ति यहाँ पे भेजी जाती है, ठीक है ना। और आप लोग का जो यहाँ पे लास्ट डेट है स्कॉलरशिप आने का, ये इकतीस मार्च है, ठीक है ना। तो जितने भी यहाँ पे ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले कैंडिडेट हैं, इन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति गत वर्ष के परसेंटेज को देख के आती है। अगर आप लोग का गत वर्ष का परसेंटेज जो है अच्छा खासा है तो उन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति यहाँ पे आ चुकी होंगी, ठीक है ना। और मैं यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट से बात किया हूँ, चाहे वो जनरल से रहे हो, चाहे ओबीसी से रहे हो, चाहे माइनॉरिटी से रहे हो, ठीक है ना। अधिकतर कैंडिडेट यही मिले हैं और यही बोल रहे हैं कि सर हमारा जो है यहाँ पे सिक्सटी प्लस है, ठीक है ना। तो जितने भी यहाँ पे कैंडिडेट हैं, चाहे जनरल ओबीसी माइनॉरिटी, अगर उनका जो है यहाँ पे फर्स्ट डिवीजन से ऊपर है मतलब फर्स्ट डिवीजन से ऊपर है, मतलब 61%, 65%, 67%, तो उन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति उनके अकाउंट में ट्रांसफर कर दी गई, ठीक है ना। कुछ कुछ छात्र ऐसे भी मिले जो बोल रहे थे कि सर हमारा जो है यहाँ पे 59% है, मेरी स्कॉलरशिप आई है, तो मैं उनको जो है अपवाद के तौर पर यहाँ पे इग्नोर करता हूँ। देखिए अगर आप लोग यहाँ पे 11 और 12 के कैंडिडेट होंगे, ठीक है ना, तो 11 12 वाले छात्रों की जो छात्रवृत्ति है जिनका 55% से ऊपर है, उन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति आ गई है, चाहे वो लोग ओबीसी होंगे, चाहे जनरल होंगे, चाहे माइनॉरिटी होंगे, ठीक है। बट फ्रेंड अगर आप लोग जो है post matric other than inter के कैंडिडेट होंगे और आप लोग जो है ओबीसी जनरल माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, तो जितने भी यहाँ पे 60% से ऊपर वाले कैंडिडेट हैं उन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति आ चुकी है। अगर नहीं आई होगी तो आपका जो है 31 मार्च से पहले पहले आ जाएगा, ठीक है ना। अब सवाल ये उठता है कि जो post matric other than inter के कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पे मतलब किसी किसी का यहाँ पे 55% है, किसी का यहाँ पे 54% है, तो क्या इनकी स्कॉलरशिप आएगी या फिर नहीं आएगी, ठीक है ना। स्कॉलरशिप आप लोग की आ सकती है, बजट मतलब बजट के ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग की स्कॉलरशिप आएगी या फिर नहीं आएगी। और ये पूरा का पूरा मतलब ये पूरा का पूरा कंफर्मेशन आपको कब तक मिलेगा, जब तक यहाँ पे 31 तारीख एंड ना हो जाए, ठीक है ना। अगर आप लोग की स्कॉलरशिप 31 मार्च तक आ जाती है जनरल ओबीसी माइनॉरिटी वाले, तो समझ लीजिए कि आपकी स्कॉलरशिप आएगी। अगर 31 मार्च तक नहीं आएगी तो मान के चले कि आप लोग की स्कॉलरशिप नहीं आने वाली है, भले से आप लोग के फॉर्म को यहाँ पे वेरीफाइड कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी जनरल ओबीसी माइनॉरिटी वाले कैंडिडेट है आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं। अभी भी यहाँ पे बजट अवेलेबल है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे लगातार 25, 26, 27, 28 लगातार यहाँ पे छात्रों के खाते में पैसा भेजा जा रहा है। अभी भी यहाँ पे आपके पास 3 दिन का मौका है, 3 दिन के अंदर अंदर आप लोग का जो पैसा है आप लोग के अकाउंट में होगा, ठीक है। तो अभी किसी भी कैंडिडेट को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। तो फ्रेंड अगर आप लोग जो है यहाँ पे एससी और एसटी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, अगर आप लोग के फॉर्म में verify recommended by district scholarship committee वाला रीजन शो कर रहा है, तो उस कंडीशन में आप लोग की जो स्कॉलरशिप है 100% आने वाली है। अगर आप लोग जो है फर्स्ट फेज के कैंडिडेट होंगे, आप लोगों ने 31 दिसंबर या तो उससे पहले पहले अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट करके हार्ड कॉपी को कॉलेज में जमा करा दिया होगा, ठीक है ना, तो आप लोग की छात्रवृत्ति यहाँ पे इकतीस मार्च तक आने वाली है। बट आप लोग का फॉर्म अभी भी वेरीफाइड नहीं हुआ होगा, अगर पेंडिंग है या फिर सस्पेक्ट शो कर रहा है तो आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं। आप लोग की जो छात्रवृत्ति है सेकंड फेज में आने वाली है। सेकंड फेज का जो यहाँ पे स्कॉलरशिप का जो टाइम रखा गया है ये 28 जून रखा गया, ठीक है ना। तो यहाँ पे सारी मतलब मैं सारी कैटेगरी वाले छात्रों के लिए बातें कर चुका हूँ। और फ्रेंड आप जो है किसी भी कास्ट के छात्र होंगे, general OBC SC ST minority, अगर आपके करेंट स्टेटस में यहाँ पे rejected by district scholarship committee वाला रीजन शो कर रहा है, आप लोग के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया है, तो उस कंडीशन में आप लोग का जो है पैसा नहीं आने वाला, चाहे आप किसी भी आ, मतलब कास्ट के छात्र हो, चाहे आप कोई भी कोर्स कर रहे होगे, ठीक है ना। बाकी फ्रेंड मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी, मे भी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आई होगी। इसके अलावा कुछ डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पसंद आई होगी लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.